जै स्री कृष्णा आये सुनते हैं माग माह में पीपल सीचने की यह कहानी किसी गाउ में एक गुर्जरी रहती थी उसने एक दिन अपनी बहु से कहा कि जा तु ये दूद दही बेचा वह दूद दही बेचने गई तो राश्ते में उसने देखा कि माग माह में औरतें पीपल सीचने आई हैं वह उन्हें देख बैठ गई और उसने औरतों से पूछा कि तुम क्या कर रही हो औरतों ने जबाब दिया कि हम पीपल महादेव की पथवारी सीच रहे हैं उसने फिर पूछा कि ऐसा करने से क्या लाब होता है उन्होंने जबाब दिया कि ऐसा करने से अनधन की प्राप्ती होती है अगर किसी का पती वर्षों से बिछडा हुआ है तब वह मिल जाता है सारी बाते सुनकर वह गुर्जरी बोली कि तुम तो पानी से सीच रही हो मैं तो दूद दही से सीचूंगी गुर्जरी हर रोज आती और सारे दूद दही से पीपल की पतवारी को सीच जाती उसकी सास उससे हर रोज पैसों के बारे में पूछती तो वह कह देती कि मांग का महीना खतम होने दो तब मैं सारे पैसे लाकर दे दूँगी मांग का महीना पूरा होने पर पूरिमा आ गई तो वह गुर्जरी पीपल की पतवारी के पास धरना दे कर बैठ गई पीपल ने उससे पूछा की तु यहां क्यों पड़ी है उसने कहा की मेरी सास दूद दही के पैसे मांगेगी पीपल ने कहा की मेरे पास पैसे नहीं है यह भाटे डंडे पत्ते और पान पड़े हैं यह सब ले जा और गुल्लक में रख देना घर जाने पर सास ने पूछा की पैसे लाई है तब उसने कहा की मैंने गुल्लक में रख दिये हैं सास ने गुल्लक खोल कर देखा तो उसकी आखें फटी रह गई गुल्लक में से हीरे मोती जगमगा रहे थे पत्ते धन में बदल गए जिन्हें देख सास बोली की इतना धन कहां से लाई है बहु ने सारी बात सास को बता दी कि उसने तो दूद दही से पीपल की पतवारी सीच दी थी और पैसे मांगने पर पीपल ने पत्ते डंडे और भाटे दिये थे और वह गुल्लक में रखने से हीरे मोती बन गए बहु की बात सुनकर सास बोली की मैं भी पीपल की पतवारी सीचने जाऊंगी सास दूद दही तो बेचाती और दूद दही की हांडी धोकर पीपल की पतवारी में रखाती थी घर आकर वह बहु से कहती की तु मुझसे पैसे मांग बहु कहती की कभी बहु भी सास से पैसे मांगती है क्या सास के बार बार कहने पर आखिरकार बहु ने सास को पैसे लाने के लिए कहा तो वह पीपल के पास धरना देकर बैठ गए पीपल ने भाटे, पत्ते, डंडे और पान उसे भी दिये और उसने गुल्लक में जाकर रख दिये बहु ने गुल्लक फोड़ा तो देखा की उसमें कीडे मकोडे चल रहे थे गुर्जरी ने अपनी सास से पूछा की यह सब क्या है सास कीडे देख कर बोली की पीपल पत्वारी ने तुझे धन दिया लेकिन मुझे कीडे क्यों दिये इस पर सभी और तें बोली की तुम्हारी बहु ने सभी कुछ सच्चे मन से किया था लेकिन तुने धन के लालच में यह सब किया इसलिए हाथ जोड कर कहना चाहिए कि हे पत्वारी माता जैसे आपने बहु को दिया वैसे ही अपने भगतों को देना कर दाया दूल्यूद क्वाइए